मेरे पागलो बागे सुर्धाम से जितने भी जोड़े यहां पर बैटे हैं घर पर आप लोग साधना कर सकते हो परचा ना भी बने किसी के घर में बीमारी है तो सुन लो अब पूरी बात ध्यान से जल्दी जल्दी सुनना है फिर दरबार सुरू करें घर में बीमारी है परचा नहीं बन पाया लकवा है रोग है बहुत दबाईया चल रही दबा असर नहीं कर रही घर पर नारियल बांद लो बागे सुर्धाम नहीं जा पार है घर के लोग बिचित्र हैं साधन नहीं है रुपया नहीं है पैसा नहीं है गरीबी है सुनो घर पर नारियल बांदो कभी वागे सो धाम जाना तो वो नारियल ले जाना रोज एक चौपाई का पाट करना है गंगाजल कटोरी में रख कर नोट कर लो चौपाई हनमान चालिसा की बहुत तेज पावर्फुल चौपाई है चौपाई है नासे रोग हरे सब जपत हनुमत भीरा इस चौपाई का एक सो आठ वार पाट करना सन्यासी बाबा को पाँच वार आहूती देना गंगाजल में उस भस्मी को डाल कर फूंक लगा कर बीमार रोगी को रोज पिलाना सुरू कर देना चालीस दिन में दबा असर करने लगेगी रोग घटने लगेगा बागे सुर बाला जी की अरजी सुईकार हो जाएगी और जितनी बार जितने सदस घर में हो उनके लिए अलग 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 प्रियोग करना लेकिन हाँ बीच बीच में मंगलवार या सनीबार की बागे सुर धाम की पेशी करना अनिवार है क्योंकि महमा और चमतकार बागे सुर बाला जी का है किसका है किसका है यहते तो हमारी बाई-भाई हैं सो हम बता जे भी पर टावर तो होता ही लगो आगे सूर धाम पे सिग्नल तो वहीं से आ रहे है आपको गुरुजी शनमान जी तो सब जगह है हम यहीं तार वाले शनमान के पास चले जाएंगे रुपईया कम लगेंगे वहाँ एक ऐस परिक्मा लगाते यहाँ एक सो आठ लगा लेंगे काम भी हो जाएगा आग्या देदो बात सही है लेकिन नो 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 ऐसे नहीं होगा क्यों? हनमान जी तो सब जगए हैं हाँ जी या ना जी? बोलो हाँ जी या ना जी? अच्छा हवा भी सब जगए है हाँ जी या ना जी? बागे सुरधाम पर जाना है नियम का पालन करना है तो यह बीमारी बालन के लिए लाने होगा अब सुनो जिनके काम सपल नहीं हो रहा काम में रुकाबट है बिबाह ब्यापार सो गुना अच्छा दो तीन महीने में धाम की एक बार पेशी करना शुरू कर देना नारियल घर पर बांद कर एक चोपाई नोट करो राम चरत मानस के किसकंदा कंड की पाबरफुल चोपाई बहुत पाबरफुल और सब के मूँ पर है कवन सुकाज कठिन जग माही जो नहीं हो ही तात तुम पाही हे हनमान जी ऐसा कौन सा काम कठिन है जो आप से संभव न हो पाए इस चोपाई का 108 बार जो जाप करता है बागे सुर्धाम की 2-3 महीने में एक बार पेशी करता है बिना परचा बने ही उसके जिन्दिगी में चमतकार हो जाता है आप कहोगे महराज जी तारवाले हनमान जी के यहां पेशी कर लें नो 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 दर्सन करो पेशी तो बागे सुर्धाम पर ही चलेगी पूछो क्यों हनमान जी तो सब जगए है हाँ जी या ना जी हवा भी सब जगए है हाँ जी या ना जी हवा है के नहीं पर जो पंखा के नीचे बैठता है उसे ज़्यादा हवा लगती है हाँ जी या ना जी उसी प्रकार हनमान जी सब जगए है संत जहां तपस्चा करते हैं वहां हनमान जी विसेस रूप से लीला करने लगते हैं उस धाम का नाम बागिसुर धाम है